सिर्फ पैर छुना ही सम्मान नहीं है किसी के आने पर मॉबाइल साइड में रख देना ये भी बहुत बड़ा सम्मान है हद से ज़ादा प्रेम हमेशा दर्द की तरफ ले जादा है मैं फिल में चल रही थी हमारे कतल की तैयारी हम पहुचे तो बोले बड़ी लंबी उम्मर है तुम्हारी कोई तो नाराज हो मेरी खामोशी से भी कोई तो जित करे मुझसे बात करने की औरत को चांदतारों की नहीं बलकि इज़त और महबत की जरूरत होती है हम जिसकी जितनी फिकर करते हैं न अक्सर वही लोग हमें कभी समझ नहीं पाते जिन्दगी में कभी कभी बहुत कुछ एक साथ विखर जाता है रिष्टे भी सपने भी और अपनी भी वो अपने ही होते हैं जो बातों से ही मार देते हैं भरना गैरों को क्या बता कि हमारा दिल किस बात से दुखता है सच्चे लोग दिल में उतनी जगए नहीं बना पाते जितनी जगए मतलबी और चापलूस लोग बना लेते हैं विना गल्ती के मिली हुई सजा मौत से भी बत्तर लगती है आपका मित्र गरीब है या अमीर है ये मायने नहीं रखता बल्कि वो आपके बुरे वक्त में आपके साथ खड़ा रहता है या आपका साथ छोड़ देता है सिरफ यहीं मायने रखता है अनुमान गलत हो सकता है पर अनुभव नहीं क्योंकि अनुमान हमारे मन की कल्पना होती है और अनभव हमारे जिन्दगी की सीख होती है फालतू में खर्च करने से पहले उन लोगों का कर्ज उतार देना चाहिए जिन्होंने आपको अच्छा इंसान समझ कर उधार दिया था परिवार का महत्म हमें तब समझ में आता है जब हम किसी मुसीबत में फज़ आते हैं अभी सूचिए कि खुद को बदलना कितना मुश्किल है फिर दूसरों को बदलना कैसे आसान हो सकता है उससे कमाने में कभी भी इतना विजी मत हो जाना कि अपनी जिन्दगी जीना ही भूल जाओ अभी कभी नाराजगी भी ज़रूरी है ताकि कम से कम पता तो चले कि हमें कोई मनाने वाला भी है या नहीं है आपकी जिन्दगी अगर फाइन है तो समझ लो इसमें जरूर कुद्रत का साइन है सत्य शेर की तरह है इसे बचाने की जरूरत नहीं इसे खुला छोड़ दो ये अपना बचाव खुद कर लेगा जो तलाशता है उसे खुबी दिखेगी और जो तलाशता है उसे सिर्फ कमी ही दिखेगी बिजी रहने से इंसान के आदे दुख अपने आप खत्म हो जाते हैं आप थोड़ा धीरज रखो समय आने पर आपके पास वो सब कुछ आएगा जिसके लिए आपने इतनी महनत की है कमाल है जिसको वक्त दो वो कदर नहीं करता और जिसकी कदर करो वो वक्त नहीं देता जहां आपकी घलती ना हो वहां जुको मत और जहां आपको इज़त ना मिले वहां बिलकुल भी रुको मत जिन्दगी में सारे दरवाजे बंद हो सकते हैं लेकिन भगवान का दर्वाजा हमेशा खुला रहता है। पोशिश करो कि दोगले लोगों से कभी रिष्टा मत रखो, क्योंकि जब वो नाराज होते हैं तो आपकी इज़त पेवार करते हैं। जिन्दगी में कोई भी गल्ती करना, लेकिन कभी भी किसी के भी लिए आप्शन बन कर मत जीना। बदलाव आना सरफ तब शुरू होता है, जब कोई जिन्दगी में आता है या जब कोई जिन्दगी से जाता है। उस इंसान को कभी भी मत भूलना जब हर कोई भाने बना रहा था और वो आपके साथ खड़ा था। कई बार बहुत से गुण होने के बाद भी सरफ एक कमी बिनाश का कारण बन जाती है। मैंने आजमा लिया है सबको, अब हमें किसी की जरूरत नहीं है। कुछ लोग चपल की तरह होते हैं, साथ तो देते हैं पर पीछे से कीचर उचालते रहते हैं। ये कल्युक की दुनिया है साहब, कदर उसकी नहीं होती जो सच में रिष्टे ने भाता है। कदर सिरफ उसी की होती है जो सबसे ज़ादा दिखावा करता है। मुझे किसी से कोई शिकायद नहीं है। दलती मेरी ही थी जो मैंने इतना भरोसा किया। जो इंसान जतना ज़ादा अच्छा होता है, वो इंसान उतना ही ज़ादा इस्तमाल होता है। इतना नादान है मेरा ये दिल। ये उनके लिए परिशान रहता है, जिनके लिए हम कुछ भी नहीं होते। शब्द और विहवार ही मनुश्य की अस्ली पहचान है। चहरे और हैसियत का क्या है, आज है, कल नहीं है। इसी के लिए अगर हर वक्त हाजिर रहोगे, तो लोग आपको अच्छा नहीं, फाल्तू जरूर समझेंगे। जिन्दगी में सबसे मुश्किल वक्त वो नहीं है, जब आपको कोई समझता नहीं है। बल्कि वो होता है, जब आप खुद को ही नहीं समझते हैं। कुछ लोग जाहिर नहीं करते, लेकिन परवाह बहुत करते हैं। मतलब का वजन बहुत भारी होता है, जब मतलब निकल जाता है, तो रिष्टे बहुत हलके हो जाते हैं। मिटी से भी आरी रख, दिल से दिलदारी रख, किसे की बातों से चोट न पहुँचे, इतनी समस्तारी रख, बल भर ये जोश जवाली का, बुड़ापे की भी तैयारी रख, दिल सबसे मलता नहीं है। फिर भी जुबान, अपनी प्यारी रख, वोई आपका सम्मान करता है, इसलिए चुप है, उसे डर पो कभी मत समझना। जिन्दगी में अगर कभी ठुकर लगे तो लाट कर मत आना, तुम्हें आजाद दिया है, माफ नहीं किया, वहाँ नाराज कभी मत होना, जहां आपको ही बताना पड़े, कि आप नाराज हो, जो इनसान हर वक्त सब की खुशी चाहता है, सब के बारे में अच्छा सोचता है सब की कदर करता है, अक्सर वो ही इनसान जिन्दगी में हमेशा अकेला रह जाता है, आपके दिल से कही गई सो बातें भी किसी को दिखाई नहीं देंगी, लेकिन अगर एक बार भी गल्ती से गुसे में आपने कुछ कह दिया, तो लोग आपसे रिष्टा ही खतम कर लेंगे भमन के लिए नहीं, लेकिन कभी कभी जिन्दगी में आत्म सम्मान के लिए लोगों का साथ छोड़ना पड़ता है, अक्सर जिन्दगी में सब के पीछे भागने में, सब की परवाह करने के चक्कर में हम हमेशा पीछे रह जाते हैं, आप थोड़ा भरोसा वक्त पर भी किय करो, क्योंकि ये अच्छी से अच्छे चहरे को एक दिन बेनकाब कर देता है, पैसा किसी की हैसियत तो बदल सकता है, लेकिन किसी की आउकात कभी नहीं बदलती, दुआ में याद रखने के जमाने चले गए जनाब, आजकल तो लोग चुगलियों में याद रखने हैं, आन तो वहां मिलता है, जहां आपका मन मिलता है, जिन्दगी में नचाने कितने दर्दे से होते हैं, जने हम सरदर्द का नाम देते हैं, इनसान के गुरूर की आउकात बस इतनी है, ना पहली बार खुद नहा पाता है, और ना ही आखरी बार खुद नहा सकता है, समय रहते ही ख खुल कर जीना चाहते हो तो कभी किसी पर मत मरना सवाल एहंकार का नहीं इज़त का है कोई अगर लहजा बदले तो हम रास्ता ही बदल देते हैं जो लोग अपनी जंदेगी में खुद कुछ अच्छा नहीं कर पाते वो अक्सर दूसरों की बुराई करके खुश होते रहते है असली गलती वही है जिससे हम कुछ नहीं सीखते थोड़ा ध्यान से रिश्टे बनाना तो कि यहां तिखावे वाले जादा हैं और निभाने वाले बहुत ही कम कुछ लोगों के लिए तुम कभी अच्छे नहीं बन पाओगे चाहे आप उनके लिए कितना भी अच्छा कर लो उनकी नजरों में आप हमेशा फाल्दू इंसान ही रहोगे आजकल शरीश सरफ वही है जिसकी हरकतें कोई नहीं जानता वक्त इंसान को सफल नहीं बनाता बल इस समय का सही इस्तमाल इंसान को सफल बना रहा है